पहले स्टॉक का नाम बताता हूं आपको, IEX। और आप इस पॉलिसी के डॉक्यूमेंट को पढ़ेंगे तो आपको समझ में आएगा कि ग्रीन हाइड्रोजन जो पॉलिसी आई है इसमें क्लियर कट बहुत अच्छा बड़ा बेनिफिट जो है आपको IEX में देखने को मिलेगा। क्योंकि आपको देखिए ग्रीन हाइड्रोजन कैसे बनता है, इसकी प्रोसेस में थोड़ा सा दोबारा रिपीट कर देता हूं कि आपको जो है ग्रीन हाइड्रोजन बनाने के लिए बहुत ही आप समझ लीजिए कि इंपॉर्टेंट है कि आप जो है ग्रीन एनर्जी का ही उपयोग करें। तो इसके लिए जो है सरकार ने ऐलान भी किया है कि 25 साल तक जो है आप इंटरस्टेट जो इलेक्ट्रिसिटी ट्रांसमिशन होगा उसकी छूट दी जाएगी। और साथ ही साथ अगर आप देखें तो जो आप ग्रीन एनर्जी प्रोक्योर करेंगे आप एक्सचेंजेस से कर पाएंगे। और क्योंकि जैसे कि मैंने आपको बताया कि आपको अगर ग्रीन हाइड्रोजन बनाना है तो आपको इलेक्ट्रिसिटी की जो आवश्यकता होगी। और फिलहाल अगर आप देखें तो जिस प्रकार की कंपनीज इस बिजनेस में आना चाहती हैं, इलेक्ट्रोलाइजर इंपोर्ट कर रही हैं, इलेक्ट्रोलिसिस के माध्यम से जो है एनर्जी बनाई जाएगी, तो आपको ग्रीन एनर्जी जो है खरीदनी पड़ेगी एक्सचेंजेस के माध्यम से। और ये भी हो सकता है कि आगे जाकर मैं पॉलिसी के पेपर में पढ़ भी रहा था कि आप इससे भी जो है आप आगे जाकर एनर्जी का उत्पादन कर सकते हैं जो कि बड़े मैग्नीट्यूड से होगी। तो जिस प्रकार से IEX को अगर आप देखें तो बड़ा बेनिफिट देखने को मिल सकता है। और क्योंकि इनके पास ऑलरेडी सर प्लेटफॉर्म अवेलेबल है, इनके पास जो है टर्म अहेड, डे अहेड जो है अलग से प्लेटफॉर्म है ग्रीन एनर्जी के लिए, तो यहाँ से अगर आप देखें तो ऑलरेडी इनके volumes over the years pickup कर रहे हैं, क्योंकि ये पूरी जो ग्रीन थीम है भारत में काफ़ी नई है, धीरे धीरे वॉल्यूम्स पिकअप कर रही हैं। अब इसमें जब हाइड्रोजन का एडिशन हो जाएगा तो इनके जो और वॉल्यूम्स हैं इसमें Trading एक्टिविटी में बड़ा इजाफा होगा और काफ़ी सारे लोग ऐसे होंगे जो हाइड्रोजन उत्पादन के लिए IEX से जो है एनर्जी प्रोक्योर करेंगे। और ये भी हो सकता है कि आगे जाकर इस एनर्जी को फर्दर ही IEX को सेल करें। तो वहां से अगर आप देखें तो विन विन सिचुएशन जो है पॉलिसी के डॉक्यूमेंट के अनुसार आपको समझ में आएगा कि IEX को बड़ा बेनिफिट है।